प्रादेशिक समाचार एकांश भोपाल से प्रस्तुत है मुरैना जिले की चिट्ठी। आलेख उपेन्द्र गौतम, वाचक स्वर संयुक्ता बैनर्जी। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI की गाँव विकास की परिकल्पना को साकार करने के लिए मुरैना जिले के बमूर बसई गाँव को चयनित किया गया। जिला पंचायत मुख्य कार्यपालन अधिकारी रोशन कुमार सिंह ने एक कार्यक्रम में ग्रामीणों को सामाजिक समरसता की शपथ दिलाई और उन्हें सामाजिक बुराइयों से लड़ने का संकल्प भी दिलाया। इस अवसर पर राजस्व और पुलिस अधिकारियों ने ग्रामीणों से विवाद और सहमति पर खुलकर चर्चा की और उन्हें अपने अपने विभागों की योजनाओं से भी अवगत कराया। चंबल क्षेत्र में साढ़े पांच सौ से अधिक बागियों के समर्पण के बाद स्थापित शांति को और आगे बढ़ाने के लिए गांधीवादियों और सर्वोदयी कार्यकर्ताओं ने हाल ही में तीन दिवसीय समारोह आयोजित किया। बागी समर्पण की पचासवीं वर्षगांठ गांधी सेवा आश्रम जोरा में हुए इस कार्यक्रम में मुख्य अतिथि केन्द्रीय कृषि मंत्री नरेन्द्र सिंह तोमर ने कहा कि शांति और अहिंसा की ताकत बंदूक में नहीं है। श्री तोमर ने उन्नीस सौ बहत्तर में समर्पण करने वाले जीवित बागियों और चुनिंदा परिजनों को प्रशस्ति पत्र और शॉल श्रीफल प्रदान कर सम्मानित किया। केन्द्रीय कृषि मंत्री नरेन्द्र सिंह तोमर ने पिछले दिनों मुरैना में किसान मेले में शामिल हुए किसानों से वर्चुअल संवाद किया। इस अवसर पर श्री तोमर ने कहा कि हम सरकारी योजनाओं के सहयोग से जैविक और प्राकृतिक खेती की ओर बढ़ रहे हैं। केन्द्रीय कृषि विभाग द्वारा कृषि विज्ञान केन्द्रों के माध्यम से देशभर में एक साथ जिला स्तरीय किसान मेले का आयोजन आत्मा परियोजना के सहयोग से किया जा रहा है। मेला परिसर में कृषि प्रदर्शनी का आयोजन किया गया। इस अवसर पर जिला पंचायत अध्यक्ष गीता इंदर हर्षाना, ऊर्जा विकास निगम अध्यक्ष गिर्राज डंडोतिया, विधायक सूबेदार सिंह रजौधा सहित अनेक जनप्रतिनिधि, सैकड़ों की संख्या में किसान उपस्थित थे। आजादी के अमृत महोत्सव के दौरान देशभर में जल संरक्षण और संवर्धन अभियान चलाया जा रहा है। इसके तहत मुरैना जिले में पिचहत्तर नए तालाबों का निर्माण आरंभ हो गया है। वहीं तीस से अधिक तालाबों का सुदृढ़ीकरण भी किया जा रहा है। तालाबों के निर्माण की गुणवत्ता बेहतर हो, इसके लिए केन्द्रीय कृषि मंत्री श्री तोमर ने अम्बाह, दिमनी, सबलगढ़ के निर्मित तालाबों का अवलोकन किया। केन्द्रीय कृषि मंत्री ने प्रतीकात्मक श्रमदान करते हुए लोगों को संदेश दिया कि जल संरक्षण और संवर्धन सभी की जिम्मेदारी है। मुरैना जिले में कुल एक सौ छह अमृत सरोवरों का निर्माण हो रहा है। इस अवसर पर जिला कलेक्टर बक्की कार्तिकेयन, पुलिस अधीक्षक आशुतोष बागरी, मुख्य कार्यपालन अधिकारी जिला पंचायत रोशन कुमार सिंह, एसडीएम अम्बाह राजीव समाधिया, एसडीएम सबलगढ़ एल के पांडे, आरईएस कार्यपालन यंत्री विनोद दुबे सहित कई जनप्रतिनिधि उपस्थित थे।
मुरैना कैलारस के बूढ़ा लाभकरण निवासी गरीब बालिका रेनू कुशवाहा ने हायर सेकेण्डरी में प्रदेश में तीसरा स्थान प्राप्त किया है। फाइन आर्ट्स विषय में संपूर्ण मध्यप्रदेश में तृतीय स्थान प्राप्त करने वाली छात्रा रेनू ने पांच सौ में से चार सौ अड़तालीस अंक प्राप्त किए हैं। रेनू ने बड़े संघर्ष के साथ अध्ययन किया। उनकी मां बेटी को उत्कृष्ट शिक्षा दिलाने के लिए प्रतिदिन गांव से स्कूल तक दस किलोमीटर का सफर नंगे पैर पैदल ही तय करती थी। रेनू की इस सफलता पर कैलारस में हर्ष व्याप्त है। हाल ही में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने लाडली लक्ष्मी योजना दो का शुभारंभ किया। मुरैना जिला मुख्यालय पर सैकड़ों लोग इस कार्यक्रम से वर्चुअली जुड़े। इस अवसर पर प्रभारी मंत्री भारत सिंह कुशवाहा ने बेटियों को इस योजना की राशि के चेक प्रदान किए। कार्यक्रम में माध्यमिक शिक्षा मंडल की हाईस्कूल और हायर सेकेण्डरी की परीक्षाओं में उत्कृष्ट स्थान प्राप्त करने वाली छात्राओं को भी पुरस्कृत किया गया। मुरैना जिले की अट्ठानवे हजार बेटियां लाडली लक्ष्मी योजना से अभी तक लाभान्वित हो चुकी हैं। मुरैना के पर्यटक स्थलों पर अधिक से अधिक पर्यटक भ्रमण के लिए आ सके इसकी वृहद कार्य योजना स्थानीय जिला प्रशासन पर्यटन विभाग के साथ मिलकर तैयार करे। ये निर्देश मध्यप्रदेश पर्यटन विकास निगम अध्यक्ष विनोद गोटिया ने जिला अधिकारियों की बैठक में दिए। श्री गोटिया ने अधिकारियों से कहा कि शनि मंदिर का विकास प्राथमिकता के साथ किया जाना चाहिए। मुरैना जिले के टेकरी से रिठौरा कला तक एकांकी मार्ग होने से आवागमन करने वाले लोगों को मुरैना से मालनपुर जाने के लिए साठ किलोमीटर की दूरी तय करनी पड़ती थी। अब इस मार्ग को टू लेन में परिवर्तित किए जाने से आधा सैकड़ा गांव के ग्रामीणों का आवागमन अब आसान हो गया है। जिले की चिट्ठी समाप्त हुई।